तो चलिए बात कर लेते राशी नमर एक मेश यानिकी एरीस की मेश राशी वालों आज आपका दिन अनकूल रहने जा रहा है चंद्रमा पांच में भाव में सिंग राशी में और मगा नक्षत्र में हैं समाज में आपका वर्चस्व बढ़ने की आप कोशिश करेंगे बिजनिस और नौकरी में आपको धनलाब दोनों जगे हो सकता है लोगों से आपको सहयोग मिलने की आज उमीद भी है क्योंकि पांच मा भाव जो है वो प्रेम का भाव है ज्यान का भाव है उमीद का भाव है आप अपने कारशेत्र में कुछ बदलाव करने की भी आज सोच सकते हैं यह आपके लिए ठीक भी रहेगा लवमेट के बीच नजदी क्यां बढ़ सकती है बस एक छोटा सा जरू काम करें वो यह के तुलसी का पत्ता आप अपनी जीप पर रख लीजे इससे क्या होगा पॉजिटिव उर्जा दिन भर आपके मन में बनी रहेगी साथ बसाथ के अंदर यह दिन जो है यह प्रेम के लिए संबन्नों के लिए काफी एहमेद रखता है और साथ बसाथ में पांचमा भाव धन से भी संबन्न दे थे तो लंबे समय से अटके हुए मुहावजे और कर्ज आदी आखिरकार आपको मिल ही जाएंगे ऐसा कोई जिसके साथ आप रहते हैं या अगर आप लिविनिन में भी हैं या आप किसी के साथ जो प्रेम करते हैं आज आपके किसी काम की वज़े से बहुत जुंजलाहट मैसूस करेगा यह जुंजलाहट हो सकता है आपके गलिक्स के साथ भी हो आपकी आँखें चमकने लगेंगी और धड़कने तेज हो जाएंगी आज जब आप अपनी सपनों की शहजादे से या राजकुमारी से मिलेंगे यानि कि आपके प्यास आपके लवमेट से मिलेंगे तो उसमें प्रेम में काफी रोमांच रहेगा कामकाच पर ध्यान देनी के बजाएं ज़ादा आज आप सोशल मीडिया का उपयोग कर सकते हैं आपके लिए समस्या इस बारे में खड़ी हो सकती है because you need to be very peculiar about your work also दिक्कतों का तेजी से मुकाबला करने की आपकी शमता आज आपको खास पहचान दे सकती है ये दिन प्रेम से भरा है ये दिन भरा है आपके लव लाइफ की कुछ अपस और डाउन से ये दिन भरा है पैसों से सम्मंद तो इस दिन को थोड़ा सा डिजाइन कीजिए तो चली बात कर लेते हैं आज के आपके शुभा शुभ की मीश्राशिवालों आज के लिए आपका शुभ अंक रहेगा छै शुभ रंग रहेगा गुलाबी शुभ दिश्या रहेगी दक्षन पूर्व शुभ समय रहेगा दिन में डेड़ बजे से लेके शाम को तीन बजे तक का और उपाय के तौर पर क्या करें आप जायफल जो है सुरु सिवार कर शिविलिंग पर चड़ाएं इससे क्या होगा इससे प्रेम में सफलता मिलेगी आपके ओफिस कामों में सफलता मिलेगी धनलाब होगा और साथ बसाथ के अंदर से दिन आपके लिए काफी रोमेंटिक झाल